पोलैंड में रिकॉर्ड हुई चंद्रयान-3 की गगनचुंबी रफ्तार। चंद्रयान-3 अपने मिशन की ओर बढ़ता जा रहा है। इसरो चीफ का कहना है कि यह 23 अगस्त को चंद्रमा की सतह पर लैंड कर सकता है, जहां से कई अहम जानकारी जुटाएगा। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने 14 जुलाई को चंद्रयान-3 को लॉन्च किया था, जिसके बाद से वह लगातार चांद की तरफ बढ़ता जा रहा है। इस मिशन पर पूरी दुनिया नजर बनाए हुए है। इस बीच चंद्रयान-3 को पोलैंड में अरोटूज पेनॉप्टिस 4 टेलीस्कोप के जरिए स्पेस में तेजी से उड़ते हुए देखा गया है, जिसका वीडियो सामने आया है। टेलीस्कोप से कैप्चर किए गए वीडियो में चंद्रयान-3 एक छोटे बिंदु के आकार का दिखाई दे रहा है, जो कि तेजी से उड़ रहा है। यह मिशन भारत के लिए एक महत्वपूर्ण मील का पत्थर साबित होने वाला है। जैसे जैसे यान अपने गंतव्य की ओर आगे बढ़ रहा है, वैसे वैसे ररोट्यूज टेलीस्कोप उसकी यात्रा को डॉक्यूमेंट कर रहा है। वहीं इसरो ने पुष्टि की कि अंतरिक्ष यान ने पांचवीं ऑन-ऑर्बिट रेजिंग मैन्यूवर प्रक्रिया को सफलतापूर्वक पूरा कर लिया है। ट्रांसलूनर इंजेक्शन अब एक अगस्त को होने वाला है। चंद्रयान सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया गया था। वह इस समय पृथ्वी के चारों ओर 127,609 किमी एक्स 236 किमी की ऑन-ऑर्बिट में है। इस समय यान अपनी ऑन-ऑर्बिट रेजिंग मैन्यूवर की प्रक्रिया को पूरा करने के बाद धीरे धीरे गति पकड़ रहा है और चांद की ओर बढ़ने के लिए तैयारी कर रहा है। इसरो के अध्यक्ष एस सोमनाथ ने घोषणा की थी कि चंद्रयान-3 के 23 अगस्त 2023 को चंद्रमा की सतह पर तकनीकी रूप से चुनौतीपूर्ण सॉफ्ट लैंडिंग करने की उम्मीद है। मिशन का लैंडर चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव क्षेत्र को छूने के लिए तैयार है। चंद्रयान-3 मिशन इसरो और वैश्विक वैज्ञानिकों के लिए बेहद महत्वपूर्ण महत्व माना जा रहा है। दुनिया जान रही है कि भारत धीरे धीरे स्पेस में अपने कदम मजबूत कर रहा है। बताया गया है कि इस मिशन में चंद्रमा की कक्षा से पृथ्वी का अध्ययन करने के लिए SHAPE spectropolarimetry on of habitable planet Earth नामक एक पेलोड शामिल है। मिशन का उद्देश्य चंद्रमा का वातावरण, मिट्टी, पानी समेत कई चीजों की जानकारी जुटाना शामिल है। चंद्रयान-3 मिशन सफल होने के साथ ही भारत अमेरिका, सोवियत संघ और चीन के बाद चंद्रमा पर सॉफ्ट लैंडिंग हासिल करने वाला चौथा देश बन जाएगा। दोस्तों, ऐसी और भी जानकारी सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके बताएं आपको वीडियो कैसी लगी। धन्यवाद।